नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का Competition Community में बहुत स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप लोग? पढ़ाई चल रही होगी क्योंकि समय बहुत नज़दीक आ रहा है एग्ज़ाम का, ठीक है। तो आप जैसे जान रहे हैं कि Competition Community के द्वारा आपके लिए ऐसा ही प्रोग्राम लाया गया है जिसमें आपको एसआई से जितने भी सब्जेक्ट हैं उसके सिलेबस जितने हैं उन सबको कवर कराया जा रहा है। शॉर्ट टाइम में कितना परफेक्ट तैयारी करना है इसके लिए हम लोग आपके लिए ये प्रोग्राम लाए हैं। इसी के मद्देनज़र रखते हुए मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ वो मैं पढ़ा रहा हूँ संविधान, और संविधान में हम आज पढ़ने वाले हैं भाग पाँच। आज क्या पढ़ने वाले हैं हम? भाग पाँच पढ़ने वाले हैं, पार्ट फाइव पढ़ने वाले हैं। पार्ट फाइव संघ से रिलेटेड है, इसमें कौन कौन से टॉपिक्स इंक्लूड हैं उसको हम लोग देखेंगे। इसके बाद इसके कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखेंगे और उसके बाद फिर हम लोग सॉल्व करेंगे इसका एम सी क्यू। क्लियर है? यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि सबसे अधिक क्वेश्चन संविधान में अगर आता है ना तो इस पोर्शन से बहुत ज़्यादा आता है, ठीक है। तो इसको एकदम ध्यान से देखना है। पूरे आर्टिकल्स तो नहीं रटने हमको, मगर फिर भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हम लोग देखेंगे। क्लियर है? और उसके बाद फिर हम लोग इसका एम सी क्यू करेंगे। तो क्लास स्टार्ट करते हैं ज़्यादा विलंब ना करते हुए, ठीक है। और क्लास स्टार्ट करने से पहले एक जोरदार डायलॉग या पंच, आर या पार, पैदल या कार। चलिए कार में ही बैठेंगे अपन। चलिए तो हम लोग पहले देखेंगे कि हम लोग भाग पाँच में क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो भाग पाँच आर्टिकल जो है इसका आप संघ या केंद्र सरकार से रिलेटेड है। ये आर्टिकल बावन से एक सौ इक्यावन तक है। इसमें क्या क्या टॉपिक आते हैं? तो इसमें आएंगे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, मंत्री परिषद, महान्यायवादी जिसको अटॉर्नी जनरल बोलते हैं, parliament, संसद, supreme court and last में CAG. इतने टॉपिक को हम लोग कवर करेंगे। देखना बहुत शॉर्ट तरीके से मैं इस पूरे टॉपिक को कवर करूंगा, पूरे इसके आर्टिकल्स इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बताऊंगा और उसके एम सी क्यू भी एकदम शानदार तरीके से, ताकि यहां से अगर कोई क्वेश्चन आए तो क्वेश्चन आपसे ना छूटे, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं। तो इंपॉर्टेंट फैक्ट में पहले मैं क्या कर रहा हूं कि पूरे आर्टिकल्स एकदम सीक्वेंस से बता रहा हूं आर्टिकल्स को, ठीक है। बोलते जा रहा हूं, याद करते चलो और उसको नोट डाउन करते चलिए। क्लियर है? तो आर्टिकल बावन, आर्टिकल बावन किसके बारे में बात करता है? आर्टिकल बावन बोलता है भारत का राष्ट्रपति होगा। किसके बारे में बोलता है? भारत का राष्ट्रपति, आर्टिकल बावन। उसके बाद आर्टिकल तिरेपन क्या बोलता है? आर्टिकल तिरेपन बोलता है कि समस्त कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी। तो कार्यपालिका शक्ति किसमें? राष्ट्रपति में।
और राष्ट्रपति किस प्रकार की कार्यपालिका शक्ति का प्रमुख होगा? तो ये नाम मात्र की कार्यपालिका प्रमुख होगा। ठीक है, क्लियर। किस नाम की? नाम मात्र की कार्यपालिका प्रमुख होगा। उसके बाद आर्टिकल चौवन, तो आर्टिकल चौवन बोलता है राष्ट्रपति के निर्वाचक गण, कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन पार्टिसिपेट करेगा उनके बारे में बताया गया है। तो इसमें कौन कौन आएगा? तो इसमें आएंगे lok sabha, rajya sabha के निर्वाचित सदस्य, शब्दों को ध्यान देना, निर्वाचित बोल रहा हूं, ठीक। फिर राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, शॉर्टकट लिख रहा हूं नीसा मतलब निर्वाचित सदस्य, एंड केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पौंडीचेरी के निर्वाचित सदस्य। दिल्ली पौंडीचेरी इसीलिए क्योंकि यहाँ पर विधानसभा है, यहाँ पर मुख्यमंत्री बैठा हुआ है, ठीक है, इसी कारण केंद्र शासित प्रदेश जो दिल्ली पौंडीचेरी है उनके निर्वाचित सदस्य। तो इतने लोग क्या करेंगे, उसके इलेक्शन में भाग लेंगे, मतलब इतने लोग क्या करेंगे, उसको वोटिंग करेंगे, ठीक है, क्लियर। उसके बाद आर्टिकल पचपन, तो राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रक्रिया के बारे में बात करता है, निर्वाचन रीति, क्लियर। निर्वाचन प्रक्रिया, निर्वाचन रीति कैसे होगी, तो आगे में एम सी क्यू है, एम सी क्यू में ये क्वेश्चन मैं लाया हूं तो वहां पर मैं आपको क्लियर कर दूंगा, ठीक है। बस अब इतना याद रखिए कि आर्टिकल पचपन क्या है, राष्ट्रपति के निर्वाचन प्रक्रिया या रीति, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आर्टिकल छप्पन, तो राष्ट्रपति का कार्यकाल, क्या कार्यकाल होगा, शपथ ग्रहण करने से पांच साल तक। अभी कौन आ, बनी भारत के राष्ट्रपति? द्रौपदी मुर्मू बनी है, भारत की दूसरी महिला और पहली आदिवासी महिला, ठीक है, क्लियर। अगर अपन नाम के रूप में देखें, नाम के आधार पर देखें तो नाम के आधार पर वो पंद्रहवें नंबर की हैं, और अगर सीक्वेंस में देखें तो सोलहवें नंबर की हैं, क्योंकि राजेंद्र प्रसाद दो बार बने, ठीक है। तो क्रम से अगर लेंगे तो सोलहवां और नाम के आधार पर लेंगे तो फिफ्टीन नंबर की क्या बनी है, वो भारत की राष्ट्रपति बनी है, क्लियर है, ठीक। उसके बाद आर्टिकल सत्तावन, तो पुनः निर्वाचन, राष्ट्रपति का पुनः निर्वाचन। पुनः निर्वाचन कहने का मतलब ये है कि हमने राष्ट्रपति का पद कहाँ से लिया है, अमेरिका से लिया है, ठीक। अमेरिका में क्या प्रोसेस है, अमेरिका में प्रोसेस ये है कि वहाँ पर कोई भी व्यक्ति, एक तो चार साल तक का उसका टाइम पीरियड रहेगा, कार्यकाल रहेगा, एंड प्लस कोई भी व्यक्ति अगर अमेरिका का राष्ट्रपति बनता है तो मैक्सिमम दो बार ही, क्या बन सकता है वो? अमेरिका का राष्ट्रपति। मगर हमारे यहाँ ऐसा है कि हमारे यहाँ कोई लिमिट नहीं है। अगर मान लीजिए द्रौपदी मुर्मू अभी भारत की राष्ट्रपति हैं तो पाँच साल के बाद वो फिर से बन सकती है, उसके पाँच साल के बाद वो फिर से बन सकती है। मतलब कोई भी टाइम पीरियड या टाइम लिमिट नहीं है, जितनी बार चाहे उतनी बार राष्ट्रपति वो बन सकती हैं। ठीक है, तो पुनः निर्वाचन किसका? राष्ट्रपति का। क्या आर्टिकल है? सत्तावन। उसके बाद आर्टिकल अट्ठावन, तो आर्टिकल अट्ठावन बोलता है राष्ट्रपति की योग्यता। तो योग्यता में एक चीजें बस याद रखो, पैंतीस वर्ष की आयु या उससे अधिक हो, ठीक, बाकी तो सेम, भारत का नागरिक होना चाहिए, लाभ के पद पर नहीं होना चाहिए। और एक बात और है यहाँ पर कि lok sabha सदस्य बनने की योग्यता। एक बात याद रखना कि राष्ट्रपति के योग्यता में पागल और दिवालिया वर्ड यूज नहीं है, ठीक, क्योंकि एक राष्ट्र का सबसे प्रमुख पद है ये, तो इस प्रमुख पद की गरिमा को बनाए रखने के लिए दिवालिया और पागलपन वर्ड का यूज नहीं किया गया है। बाकी lok sabha के सदस्य के लिए ये वर्ड यूज है, rajya sabha के सदस्य के लिए ये वर्ड यूज किया गया है उसकी योग्यता में, मगर राष्ट्रपति की योग्यता में ये वर्ड यूज नहीं किया गया है राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के लिए। ठीक है, क्लियर। बाकी तो सेम है, वही नागरिक रहना चाहिए भारत का, लाभ के पद पर ना हो। ओके, तो आर्टिकल अट्ठावन योग्यता। आर्टिकल उनसठ शर्त की बात करता है, राष्ट्रपति की योग्यता की शर्तें, शर्त होनी चाहिए कि उस शर्त को पालन करे जो भी रखा गया उसके लिए शर्त, ठीक। उसके बाद आर्टिकल साठ, तो राष्ट्रपति का शपथ। तो अभी द्रौपदी मुर्मू को कौन शपथ दिलाया? भारत के chief justice of India, Bharat के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा क्या दिलाया गया उनको? शपथ। तो राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, ठीक है, ओके। और एक बात और कि राष्ट्रपति जो है वो संविधान का संरक्षण या रक्षा करने की शपथ लेता है। किसकी शपथ लेता है वो? संविधान का संरक्षण करने या रक्षा करने की शपथ लेता है वो, ठीक है, ओके। फिर उसके बाद आर्टिकल इकसठ, तो आर्टिकल इकसठ राष्ट्रपति पर महाभियोग, ठीक। महाभियोग को एकदम आसान तरीके से समझा रहा हूं, एकदम शॉर्टकट में, ध्यान देना। देखो जो मैं पोर्शन पढ़ा रहा हूं ना, इसको पढ़ाने के लिए लगभग नहीं नहीं में ना हफ्ता भर लगता है, मगर मैं आपको एक ही क्लास में कंप्लीट करा रहा हूं पूरा, इसको एकदम आसानी से कंप्लीट करा रहा हूं। ध्यान से बस वीडियो को देखो, उसको सुनो, समझो, फिर इसके बाद अगर इसमें से कोई क्वेश्चन आए ना तो आपसे जरूर बनेगा, ठीक है, क्लियर। तो महाभियोग, पहली बात तो है कि महाभियोग की प्रक्रिया जो है वो हमने लिया है अमेरिका से, ठीक। भारत में क्या है कि भारत में राष्ट्रपति पर महाभियोग किस कारण से लग सकता है? तो संविधान का अतिक्रमण या उल्लंघन करने पर, ठीक। अब जब यहाँ पर यह प्रक्रिया हो जाएगी तो राष्ट्रपति के पास एक नोटिस भेजेंगे और उसको चौदह दिन के अंदर क्या देना पड़ेगा? जवाब देना पड़ेगा। अगर सदन, ठीक, चाहे वो lok sabha हो चाहे rajya sabha हो, अगर सदन राष्ट्रपति की जवाब से राष्ट्रपति राष्ट्रपति या तो खुद जाएगा अपना जवाब देने के लिए या तो अपने किसी प्रतिनिधि को भेजेगा। अगर सदन राष्ट्रपति के जवाब से संतुष्ट हो गई कि हाँ इसने कोई गलत नहीं किया, कोई संविधान का अतिक्रमण नहीं हुआ, कोई संविधान का उल्लंघन नहीं हुआ, तो वहां पर महाभियोग खत्म, मतलब आगे बढ़ेगा ही नहीं। अगर सदन संतुष्ट नहीं हुआ तो यहां पर प्रक्रिया आगे बढ़ेगी और प्रक्रिया के तहत पहले सदन के कुल सदस्य का टू थर्ड, पहले सदन के कुल सदस्य का टू थर्ड मेजोरिटी से पास करेंगे। उसके बाद दूसरे सदन का, दूसरे सदन के कुल सदस्य का टू थर्ड उसको पास करेंगे। और जिस दिन दूसरा सदन टू थर्ड मेजोरिटी से पास कर देगा उसी दिन तत्काल <coughs> राष्ट्रपति को क्या देना पड़ेगा? इस्तीफा देना पड़ेगा। ठीक है, तो पहले सदन के कुल सदस्यों का टू थर्ड, मान लीजिए lok sabha में पाँच सौ पैंतालीस सदस्य हैं तो पाँच सौ पैंतालीस का टू थर्ड, उसके बाद लोक rajya sabha में गया तो मान लो lok sabha rajya sabha में कुल सदस्यों की संख्या है दो सौ पैंतालीस, तो दो सौ पैंतालीस का टू थर्ड। जिस दिन दूसरा सदन पास करेगा उसी दिन तत्काल राष्ट्रपति को क्या देना पड़ेगा? अपने पद से इस्तीफा देना पड़ेगा। ठीक है, पेन गिर गया, क्लियर है? ओके, इतना कंप्लीट। तो आर्टिकल इकसठ क्या है? महाभियोग। उसके बाद आर्टिकल बासठ, तो आर्टिकल बासठ बोलता है राष्ट्रपति के पद की रिक्तियां होने पर, अगर राष्ट्रपति का पद रिक्त है तो उसको छह महीने के अंदर क्या करना पड़ेगा? <coughs> भरना पड़ेगा, चुनाव कराना पड़ेगा, क्योंकि राष्ट्रपति का पद खाली नहीं होना चाहिए। क्लियर है? ओके। उसके बाद आर्टिकल तिरसठ, तो आर्टिकल तिरसठ बोलता है उपराष्ट्रपति के रूप उपराष्ट्रपति के लिए, ठीक, भारत का एक उपराष्ट्रपति, आर्टिकल तिरसठ। उसके बाद आर्टिकल चौंसठ, तो आर्टिकल चौंसठ बोलता है कि उपराष्ट्रपति उपराष्ट्रपति rajya sabha का पदेन सभापति होगा। ठीक, क्या बोलता है? पदेन सभापति, कहाँ का? rajya sabha का, आर्टिकल चौंसठ। आर्टिकल पैंसठ, आर्टिकल पैंसठ बोलता है कि राष्ट्रपति की अनुपस्थिति पर, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति पर उपराष्ट्रपति द्वारा उसके कार्यों का निर्वहन किया जाएगा। अगर मान लीजिए द्रौपदी मुर्मू जी बीमार पड़ गई, ठीक, या भारत के बाहर है, तो उस बीच जो उपराष्ट्रपति हैं, जो अभी बने जगदीप धनखड़, ठीक, वो क्या करेंगे? वो राष्ट्रपति के कार्यों को करेंगे। और इस बीच भले वो दो दिन के लिए कार्य करें, चाहे वो दो महीने के लिए काम करें, चाहे वो छह महीने के लिए काम करें, अगर राष्ट्रपति की अनुपस्थिति पर, उसके बीमार होने पर, उसकी मृत्यु होने पर अगर उपराष्ट्रपति उसके कर्तव्यों का निर्वहन करता है, उसके कार्यों का निर्वहन करता है, तो उपराष्ट्रपति को वो सारी सुविधाएं मिलेंगी जो राष्ट्रपति को मिलती हैं। ठीक है, क्लियर। मतलब राष्ट्रपति को दी जाने वाले वेतन भत्ते, एक दिन का जो भी होगा, वो सारी की सारी सुविधाएं किसको मिलेंगी? उपराष्ट्रपति को मिलेंगी। ठीक है, और एक बात याद रखना, भारत के उपराष्ट्रपति को उपराष्ट्रपति के रूप में वेतन नहीं मिलता, उसको rajya sabha के पदेन सभापति के रूप में क्या मिलता है? वेतन मिलता है संचित निधि से। ठीक है, क्लियर है, ओके। तो उपराष्ट्रपति क्या करेगा? राष्ट्रपति की अनुपस्थिति पे उसके कार्यों का निर्वहन करेगा और इस बीच उसे वो सारी सुविधाएं मिलेंगी, वो सारे वेतन भत्ते जो भी होगा वो सब मिलेगा जो राष्ट्रपति को दिया जाता है। तो आर्टिकल कौन सा है ये? सिक्सटी फाइव। फिर उसके बाद आर्टिकल, यहां पर मैं नहीं लिखा हूं मगर यहां पर लिख दे रहा हूं, आर्टिकल सिक्सटी सिक्स निर्वाचन। ठीक, तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन शामिल होगा? तो उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में lok sabha व rajya sabha के निर्वाचित व मनोनीत सदस्य दोनों आएंगे यहां पर। किसके निर्वाचन में? उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में। बस यहां ना कोई राज्य विधानसभा के लोग आएंगे, ना केंद्र शासित प्रदेश के कोई निर्वाचित सदस्य आएंगे। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मनोनीत और निर्वाचित दोनों सदस्य शामिल होंगे। कहां के? lok sabha और rajya sabha के। और राष्ट्रपति में केवल निर्वाचित सदस्य थे। ठीक है, क्लियर। शब्दों पे ध्यान देना, संविधान है ये, थोड़ा सा शब्द इधर उधर हुआ पूरा गेम खत्म। क्लियर है, ओके। तो निर्वाचन में कौन कौन आएगा इसके? निर्वाचन में इसके आएंगे lok sabha rajya sabha के निर्वाचित व मनोनीत सदस्य। ठीक है, क्लियर। अब उसके बाद आर्टिकल इकहत्तर, आर्टिकल इकहत्तर बोलता है कि राष्ट्रपति व उपराष्ट्रपति के निर्वाचन संबंधित विवादों का निपटारा कौन करेगा? Supreme court. कौन सा विवाद? निर्वाचन संबंधित विवादों का निपटारा राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का कौन करेगा? supreme court करेगा। ठीक है, अगर मान लीजिए किसी प्रकार का कोई विवाद हो गया, अब विपक्ष लोग कुछ आरोप लगाए कि इस प्रकार की धांधली हुई है, ये हुई है, वो हुई है, तो यहाँ पर supreme court ही क्या करेगा? उनका फैसला करेगा। ठीक है, तो ये आर्टिकल कौन सा है? इकहत्तर। उसके बाद आर्टिकल बहत्तर, राष्ट्रपति का क्षमा दान।
किसका क्षमादान? राष्ट्रपति का। ठीक, क्लियर है। पांच प्रकार से क्षमा करता है राष्ट्रपति, और राष्ट्रपति एकमात्र ऐसा है जिसको मृत्यु दंड माफ करने का अधिकार है, क्योंकि मृत्यु दंड को भी क्या कर सकता है? माफ कर सकता है। क्लियर है, ठीक। उसके बाद <clears throat> article चौहत्तर, आर्टिकल चौहत्तर बोलता है कि राष्ट्रपति को उसके कार्यों में सहायता देने के लिए क्या होगा? एक मंत्री परिषद होगा। राष्ट्रपति को उसके कार्यों में सहायता देने के लिए कौन होगा? मंत्री परिषद होगा। ठीक है, क्लियर है। ये कौन सा है? आर्टिकल चौहत्तर, मतलब मंत्री परिषद का वर्णन या गठन किस आर्टिकल के तहत है, मतलब किस आर्टिकल में? तो चौहत्तर नंबर के आर्टिकल में है। क्लियर है। उसके बाद <clears throat> article पचहत्तर थ्री, प्रधानमंत्री की नियुक्ति। ध्यान दो, यहां पर मैं निर्वाचन नहीं लिख रहा हूं, क्योंकि याद रखो कि प्रधानमंत्री का निर्वाचन नहीं होता, वो नियुक्त होता है। और कौन नियुक्त करेगा उसको? तो प्रधानमंत्री को नियुक्त करेगा कौन? राष्ट्रपति के द्वारा। ठीक है, जैसे मान लीजिए भाजपा और कांग्रेस है, क्लियर है, तो अब मान लो भाजपा को मेजोरिटी मिल गया अपनी सरकार बनाने का, तो भाजपा क्या बोलेगी? भाजपा पहले से अनाउंसमेंट करके रख सकती है कि अगर मान लीजिए हमारी सरकार बनी तो हमारी तरफ से प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार होंगे नरेंद्र मोदी जी। तो अब मान लो भाजपा की सरकार बन गई, उसको मेजोरिटी मिल गया, अब ये कहाँ जाएंगे? राष्ट्रपति के पास जाएंगे। राष्ट्रपति को बताएंगे कि भैया हमको मेजोरिटी मिल गया है, अब हमको सरकार बनाने की क्या दो तुम, अनुमति दो। तो राष्ट्रपति क्या बोलेगा? राष्ट्रपति बोलेगा नहीं, बोलेगा नहीं, बोलेगी क्योंकि अभी तो मुर्मू है, तो राष्ट्रपति बोलेगी क्या, ठीक है बनाइए, मगर आपकी तरफ से प्रधानमंत्री कौन होगा? ठीक, तो भाजपा बोलेगी कि भैया हमारी तरफ से प्रधानमंत्री के उम्मीदवार कौन है? नरेंद्र मोदी जी हैं। तो राष्ट्रपति क्या बोलेगी कि ठीक है, मैं इनको भारत का प्रधानमंत्री नियुक्त करती हूं। तो नियुक्त किया जाता है किसको? प्रधानमंत्री को, और कौन करता है? राष्ट्रपति के द्वारा। क्लियर, ठीक। उसके बाद <clears throat> article छिहत्तर, अटॉर्नी जनरल, महान्यायवादी, ठीक, तो इसकी नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति। ध्यान दो, इसकी पद मुक्ति भी करेगा राष्ट्रपति, बट इसका कार्यकाल, इसका कार्यकाल निर्धारित नहीं है। ये राष्ट्रपति के प्रसाद प्रयत्न तक क्या रहेगा? पद पर बना रहेगा। सामान्यतः भारत में जो संवैधानिक पद होते हैं, जो उच्च पद है, उनमें छह साल या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो जाए, मगर यहाँ पर महान्यायवादी अटॉर्नी जनरल के लिए कोई नहीं है लिमिट। यहाँ पर जब तक राष्ट्रपति का आशीर्वाद है, मतलब सर पे हाथ है, तब तक वो क्या रहेगा? उस पद पर बना रहेगा। मतलब उम्र की कोई लिमिटेशन नहीं है यहाँ पर। ठीक है, क्लियर। इसके बारे में एक बात याद रखना है कि महान्यायवादी या अटॉर्नी जनरल एकमात्र ऐसा अधिकारी है जो संसद की बैठक में भाग ले सकता है, बोल सकता है परंतु क्या नहीं कर सकता, मतदान नहीं कर सकता। ठीक है, ये बैठक में भाग लेगा, संसद के parliament की बैठक में भाग ले सकता है, बोल सकता है, मगर मतदान जब किसी का किसी आ, क्या बोलेंगे <clears throat> विधेयक पर अगर वोटिंग करने की बात आती है तो वहां पर वो वोटिंग नहीं करता, बस। ठीक है, ध्यान दीजिएगा इस बात को, इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि एकमात्र ऐसा अधिकारी जो संसद की बैठक में भाग ले सकता है, बोल सकता है, परंतु मतदान नहीं कर सकता, तो वो कौन है? महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल। और इसको भारत सरकार का वकील भी कहते हैं। क्या बोला जाता है? भारत सरकार का वकील बोला जाता है इसे। ठीक है, इतनी बात याद रखनी किसके बारे में? महान्यायवादी के बारे में। उसके बाद आर्टिकल उन्यासी, तो उन्यासी किसके बारे में बोलता है? संसद। तो संसद किससे मिलके बनी है? lok sabha, rajya sabha और राष्ट्रपति। <clears throat> खैर पहले ऊपर मेरे को राष्ट्रपति लिखना था, कोई दिक्कत नहीं, चल जाता है। ठीक है, आर्टिकल उन्यासी। उसके बाद आर्टिकल अस्सी, तो आर्टिकल अस्सी किसके बारे में बोलता है? rajya sabha के बारे में। आर्टिकल इक्यासी किसके बारे में बारे में बोलता है? इक्यासी बोलता है lok sabha के बारे में। ठीक, तो इसको उच्च सदन भी बोला जाता है। क्लियर, ये कभी भंग नहीं होती। ठीक, क्लियर, मतलब जब तक सूरज चांद रहेगा तब तक rajya sabha तेरा नाम रहेगा, <laughs> ऐसा बोल सकते हैं अपन। ठीक है, <clears throat> भंग क्यों नहीं होती? क्योंकि इसके वन थर्ड सदस्य प्रति दो वर्ष में क्या होते रहते हैं? बदलते रहते हैं। ठीक, कितने? वन थर्ड सदस्य प्रति दो वर्ष में बदलते हैं। क्लियर है? ठीक है, वैसे सामान्यतः rajya sabha के सदस्यों का कार्यकाल छह साल का होता है। क्लियर है। rajya sabha सदस्य बनने की योग्यता में सब कुछ सेम, बस यहाँ पर उम्र सीमा, उम्र कितना? तीस वर्ष, बाकी वही कि भारत का नागरिक हो, लाभ के पद पर ना हो। <clears throat> यहाँ पर दिवालिया पागलपन वर्ड यूज किया गया है। क्लियर, और उम्र कितना? थर्टी वर्ड ए सॉरी थर्टी तीस वर्ष। अब lok sabha, lok sabha को निम्न सदन बोलते हैं या इसको बोल सकते हैं जनता का सदन, क्योंकि यहाँ पर जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि भाग लेते हैं। क्लियर है। ये इस lok sabha का कार्यकाल पाँच साल का होता है, इसको भंग किया जा सकता है। lok sabha के सदस्य बनने की योग्यता बाकी सब सेम, उम्र कितना? पच्चीस वर्ष, और वही भारत का नागरिक हो, पागल मत हो, दिवालिया मत हो, लाभ के पद पर ना हो, बाकी सब सेम। क्लियर है? ठीक है, ओके। <clears throat> और इनका चुनाव कैसे होगा? इनका चुनाव होगा प्रत्यक्ष रूप से जनता द्वारा। क्लियर है? ठीक, आर्टिकल कौन सा है ये? इक्यासी। उसके बाद आर्टिकल पचासी, पचासी है कि राष्ट्रपति के द्वारा संसद का सत्र बुलाना, सत्रावसान करना, विघटन करना, ठीक, ओके। <clears throat> राष्ट्रपति lok sabha का सत्र बुला सकता है, उसको विघटित कर सकता है, उसको सत्र में भंग कर सकता है, मगर rajya sabha का केवल सत्र बुलाता है। राष्ट्रपति विघटन करेगा, भंग करेगा, सत्र बुलाएगा, मगर ठीक है ना, <clears throat> निलंबित नहीं करता, पोस्टपोन नहीं करेगा, ठीक, सॉरी निलंबित बोल रहा हूं, स्थगित नहीं करेगा, ठीक, क्या नहीं कर सकता, स्थगित। अगर मान लो lok sabha की बैठक चल रही है तो कार्यवाही को कुछ समय के लिए क्या करना, रोक देना, तो ये होगा स्थगित, पोस्टपोन्ड होगा। मान लीजिए किसी बात को लेकर के हो हल्ला हुआ तो lok sabha का जो अध्यक्ष होगा वो बोलेगा कि दस मिनट के लिए ब्रेक, एक दिन के लिए lok sabha स्थगित। तो पोस्टपोन करेगा कौन, उस सदन का अध्यक्ष, चाहे वो lok sabha हो तो lok sabha का अध्यक्ष करेगा, और rajya sabha है तो rajya sabha का सभापति क्या करेगा, उसको स्थगित करेगा, ठीक है, क्लियर है। भंग या उसका विघटन राष्ट्रपति करता है, मगर स्थगित उस सदन का प्रमुख करता है, ठीक है, क्लियर है, ओके, ध्यान देना इस बात को। उसके बाद आर्टिकल <clears throat> सत्तासी, राष्ट्रपति का अभिभाषण। तो राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन लिखता है, तो यहां पर लिखता है कैबिनेट सचिव बोल सकते हैं, ठीक। अगर मान लीजिए ऑप्शन में कैबिनेट सचिव नहीं है तो आप केवल कैबिनेट भी लिख सकते हैं, कैबिनेट मतलब मंत्रिमंडल भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये दो हज़ार आठ में cgpsc मेंस हुआ था, तो cgpsc मतलब दो हज़ार आठ पीएससी वाला जो एग्जाम था वो कैसा था, ऑब्जेक्टिव पैटर्न में था मेंस भी। तो दो हज़ार आठ पीएससी के ना मेंस में, ठीक, भले वो दो तीन साल बाद हुआ था, दो हज़ार बारह में हुआ था कि ग्यारह में हुआ था उसका, ठीक है ना, दो तीन साल बाद हुआ था, केस चल गया था उस पर। तो उसके मेंस में क्वेश्चन पूछा था ये कि राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन तैयार करता है, तो ऑप्शन में था कैबिनेट सचिव था ऑप्शन में, ठीक है, बाकी तो सब चूज थे ही, क्लियर। तो आंसर क्या हो जाएगा, कैबिनेट सचिव। अगर कैबिनेट सचिव नहीं है ऑप्शन में तो आप कैबिनेट है अगर है तो आप कैबिनेट में भी राइट लगा सकते हैं, कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। कैबिनेट मतलब मंत्रिमंडल, और इन्हीं को ही बोला जाता है वास्तविक कार्यपालिका। किसको कहा जाता है, इन्हीं को ही कहा जाता है वास्तविक कार्यपालिका होती है ये, ठीक है, क्लियर। <clears throat> उसके बाद आर्टिकल एक सौ दो, तो एक सौ दो बोलता है लाभ के पद के बारे में, लाभ का पद बोल सकते हैं या सदस्यों की सदस्यों के योग्यता की निहरता। <clears throat> ठीक। और आर्टिकल एक सौ तीन क्या बोलता है? इसका निर्धारण करना, लाभ के पद का निर्धारण या सदस्यों की योग्यता का निर्धारण, ठीक है, दोनों बोल सकते हैं अपन। क्लियर है? ओके। इसके बाद आर्टिकल एक सौ आठ, तो एक सौ आठ बोलता है संयुक्त बैठक। संयुक्त बैठक के बारे में याद रखो कि संयुक्त बैठक कौन बुलाएगा? राष्ट्रपति बुलाता है, ठीक। इस बैठक की अध्यक्षता कौन करेगा? तो इस बैठक की अध्यक्षता करेगा lok sabha स्पीकर या lok sabha अध्यक्ष, ठीक। संयुक्त बैठक किन दो विषयों पर नहीं बुलाई जा सकती? तो संयुक्त बैठक दो विषयों पर नहीं बुलाई जा सकती, एक है आपका धन विधेयक और एक है संविधान संशोधन। इन दोनों को छोड़ करके बाकी किसी भी विषय पर संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है। संयुक्त बैठक कहने का मतलब है lok sabha rajya sabha की एक साथ बैठक। क्लियर है? ठीक है। तो कौन बुलाएगा? राष्ट्रपति बुलाता है। संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो lok sabha स्पीकर करेगा। और किस विषयों पर नहीं बुलाई जा सकती? तो धन विधेयक और संविधान संशोधन पर संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती। क्लियर? ठीक। उसके बाद आर्टिकल एक सौ दस, तो आर्टिकल एक सौ दस धन विधेयक के बारे में बोलता है। किसके बारे में? धन विधेयक के बारे में बोलता है। धन विधेयक क्या होता है? तो धन विधेयक जिसमें आय, व्यय, संचित निधि, आकस्मिक निधि से पैसा निकालना या डालना, इन सब के बारे में वर्णन होता है। ठीक, संचित निधि से पैसा निकल रहा है तो उसके बारे में वर्णन होगा, आकस्मिक निधि का वर्णन होगा, ठीक है ना, आय व्यय के बारे में वर्णन होगा। किसमें? धन विधेयक में। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसको कैसे प्रमाणित किया जाता है? तो इसके लिए क्या है, पहले एक छोटा सा शॉर्टकट में बता रहा हूं। देखो पूरा संविधान खत्म कर रहा हूं मैं, मतलब ये भाग पांच इस आर्टिकल में पूरा शॉर्टकट में कंप्लीट कर रहा हूं, मतलब एक बहुत जबरदस्त आपका शॉर्ट नोट्स तैयार हो रहा है ये, ठीक है, क्लियर। तो धन विधेयक के बारे में ये है कि इसको लाने से पहले राष्ट्रपति की क्या चाहिए? अनुमति, पहली बात। दूसरी बात, ये केवल सबसे पहले कहां पेश होगा? तो सबसे पहले ये lok sabha में पेश होगा, ठीक है। राष्ट्रपति अनुमति दिया, उसके बाद ये कहां जाएगा? सबसे पहले lok sabha में जाएगा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करेगा? तो इसका निर्धारण करेगा lok sabha अध्यक्ष। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्धारण कौन करेगा? lok sabha अध्यक्ष करेगा, ठीक। अब धन विधेयक पेश हो गया, पास हो गया कहां से? lok sabha से। lok sabha से पास होकर के कहां गया? rajya sabha में।
तो rajya sabha का धन विधेयक पर कोई अधिकार नहीं होता। rajya sabha धन विधेयक को मैक्सिमम चौदह दिन तक, कितने दिन तक? चौदह दिन तक rajya sabha इसको अपने पास रख सकता है। चौदह दिन के अंदर इसको पास करना पड़ेगा। अगर rajya sabha चौदह दिन के अंदर धन विधेयक को पारित नहीं करता तो ये ऑटोमेटिक ही क्या हो जाता है, पास हो जाता है। ठीक है, बट अगर यहां पर rajya sabha बोलती है कि धन विधेयक में कुछ संशोधन कर दो, तो अगर वो उसको विधेयक को वापस भेजती है कहां, lok sabha में, तो ये कोई जरूरी नहीं है कि lok sabha उसकी बात को स्वीकार करे। मतलब ओवरऑल ये बोल सकते हैं कि धन विधेयक पर पूरा का पूरा अधिकार किसका है, lok sabha का है। ठीक है, <clears throat> clear, okay. तो राष्ट्र क्या धन विधेयक को rajya sabha कितने दिन तक रख सकता है अपने पास? केवल चौदह दिन तक। और अगर ये पारित नहीं किया तो ऑटोमेटिक ही क्या हो जाती है, ये पास हो जाती है। ठीक है, इतना याद रखना है किसके बारे में, धन विधेयक के बारे में, कि सबसे पहले राष्ट्रपति की अनुमति जरूरी है। राष्ट्रपति से अनुमति मिलने के बाद lok sabha में ही सबसे पहले पेश किया जाएगा। कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्धारण lok sabha अध्यक्ष करेगा। lok sabha इसको पारित करके rajya sabha भेजेगी। rajya sabha उसको केवल चौदह दिन तक ही अपने पास रख सकता है। अगर चौदह दिन में पारित किया तो ठीक, नहीं किया तो ऑटोमेटिक ही पास। ठीक, फिर राष्ट्रपति को तो साइन तो करना ही है, क्योंकि अनुमति वो इसलिए देता है कि उसको कानून बनाना ही है हर हाल में। ठीक है, क्लियर, ओके। उसके बाद <clears throat> article एक सौ ग्यारह, तो किसी विधेयक को राष्ट्रपति के पास भेजना, विधेयक की अनुमति। ठीक, क्या चीज, विधेयक की अनुमति। ठीक, कि राष्ट्रपति पर जो विधेयक भेजते हैं ना साइन इन करने के लिए, तो कौन से आर्टिकल के तहत, आर्टिकल एक सौ ग्यारह के तहत। क्लियर है। उसके बाद आर्टिकल एक सौ बारह, वार्षिक वित्तीय विवरण। वार्षिक वित्तीय विवरण कहने का मतलब क्या हो गया, बजट। ध्यान दो, हमारे संविधान में बजट शब्द का उल्लेख नहीं किया गया है, उसकी जगह हमने क्या लिखा हुआ है, वार्षिक वित्तीय विवरण लिखा हुआ है। ठीक है, क्लियर, एक सौ बारह हुआ। उसके बाद आर्टिकल एक सौ चौदह, विनियोग विधेयक, ये बजट के समय पेश किया जाता है। ठीक, किसके समय में, बजट के टाइम पेश किया जाता है ये विनियोग विधेयक। आर्टिकल एक सौ चौदह, किसका वर्णन होता है इसमें, इसमें व्यय का वर्णन होता है। और किस टाइम में जाता है ये, बजट जब पेश किया जाता है तब उसी में ही इसको भी पेश किया जाता है। ठीक है, उसके बाद आर्टिकल <clears throat> एक सौ सोलह, लेखानुदान।
वोट इन अकाउंट बोलते हैं इसको। लेखानुदान क्या होता है, ध्यान से सुनना, उसको लिख नहीं रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना, ठीक है। बार बार पेन क्यों गिर रहा है हाथ से, <laughs> अच्छी राइटिंग नहीं बन रही है लग रहा है, छोड़ो। <clears throat> लेखानुदान, लेखानुदान क्या होता है कि लेखानुदान ये होता है कि यह बजट के समय पेश होता है, ध्यान देना। दूसरी बात यह है कि जब बजट का सेशन चल रहा होता है, पचहत्तर दिन का सेशन रहता है, जब बजट का सेशन या सत्र चल रहा होता है तो वहां पर अति आवश्यक कार्य के लिए, मान लीजिए बहुत इंपॉर्टेंट काम आ गया, तो अति आवश्यक कार्य के लिए जब संचित निधि से पैसा निकालने के लिए, किससे, संचित निधि से पैसा निकालने के लिए जब एक अनुदान विधेयक पेश किया जाता है, किससे निकालने के लिए, संचित निधि से पैसा निकालने के लिए जब एक विधेयक जो अनुदान के रूप में होता है उसको जब पेश किया जाता है तो उसी को ही कहा जाता है लेखानुदान। तीन पॉइंट में खत्म। पहला, बजट सत्र के दौरान। दूसरा, अति आवश्यक कार्य के लिए जब पैसे की जरूरत हो, जब धन की जरूरत हो, तो संचित निधि से पैसा निकालने के लिए जो प्रस्ताव या जो अनुदान पेश किया जाता है संसद में, lok sabha में, तो उसी को ही कहा जाता है लेखानुदान। ठीक, क्लियर। मगर कब पेश करेंगे, बजट सत्र के दौरान ही। क्लियर, ठीक। कौन सा आर्टिकल, एक सौ सोलह। उसके बाद आर्टिकल एक सौ सत्रह वित्त विधेयक। ठीक, तो वित्त विधेयक में क्या क्या रहता है, आय, व्यय और टैक्स का वर्णन। किसका वर्णन होता है, टैक्स का। इसमें कर का वर्णन होता है, ठीक है, कि कर को घटाना, कर को बढ़ाना, इसका वर्णन रहता है किसमें, वित्त विधेयक में। ठीक है, ये भी किस समय पेश किया जाता है, ये भी क्या बोलते हैं, बजट सत्र के दौरान पेश किया जाता है। क्लियर है, ठीक है। इसके बाद <clears throat> article एक सौ तेईस, तो अध्यादेश, राष्ट्रपति का अध्यादेश। भारत में अध्यादेश देने की शुरुआत हुई थी अठारह सौ इकसठ के भारत शासन अधिनियम के तहत। यहां पर जो भारत का वायसराय था ना, उसको अध्यादेश जारी करने का अधिकार दिया गया था अठारह सौ इकसठ भारत शासन अधिनियम के तहत। ठीक है, भारत में आर्टिकल एक सौ तेईस अध्यादेश के बारे में बात करता है। अध्यादेश मतलब ऑर्डिनेंस के बारे में बात करता है। ये क्या होता है, देखो हमारे देश में या हमारे क्या किसी भी देश में कोई अगर कानून बनता है तो किसके द्वारा बनाया जाता है, parliament के द्वारा बनाया जाता है, संसद के द्वारा बनता है। ठीक है, तो हमारे देश में संसद का जो सत्र होता है <clears throat> maximum दो सत्र, मैक्सिमम ना, ठीक, अगर जरूरत होता है तो तीन सत्र हो जाता है, मगर एक सत्र का मतलब एक बैठक का दूसरी बैठक के बीच का गैप कितना होता है, छह महीने का होता है। मान लीजिए संसद की बैठक हुई जनवरी माह में, मान लीजिए, ठीक, अब जनवरी माह में जो भी कानून बनाना है, जो काम करना है उसको करे। अब बैठक खत्म हुई, अब छह महीने बाद बैठक होगी, ठीक, तो छह महीने बाद मान लीजिए जुलाई आ गया, क्लियर, मान लीजिए, ठीक है, मानने में कुछ नहीं जाता, टैक्स वैक्स नहीं लग रहा, मान लो, बस समझने के लिए मानना पड़ता है।
ठीक है, तो मान लीजिए जुलाई में बैठक होनी है। अब क्या हुआ कि इसी बीच अचानक किसी विषय पर कानून बनाना अति आवश्यक हो जाता है। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर जब संसद का सत्र नहीं चल रहा होता है और किसी विषय पर अगर कानून बनाना अति आवश्यक है तो राष्ट्रपति अल्पकाल के लिए एक आदेश जारी करता है। अध्यादेश का ही मतलब होता है अधिधन आदेश, अधि मतलब होता है अल्प। ठीक, तो राष्ट्रपति अल्पकाल के लिए एक आदेश जारी करता है। यही आदेश अध्यादेश कहलाता है, जो कानून के समकक्ष होता है, इक्वल टू लॉ होता है। ठीक है, मगर कब जारी करेगा? जब संसद का सत्र ना चल रहा हो तब जारी करता है। अल्पकाल कहने का मतलब छह महीना। अब इस छह महीने के बीच में संसद की बैठक हुई, अब जो राष्ट्रपति जो ऑर्डिनेंस पास किया है उसको वहां पर पेश किया गया, मान लो दोनों ने उसको पारित कर दिया, lok sabha rajya sabha ने पारित कर दिया, तो वो परमानेंट कानून बन जाएगा। अब अगर दोनों सदनों ने पारित नहीं किया तो वह छह सप्ताह के अंदर, ठीक, अगर पारित नहीं किया तो छह सप्ताह के अंदर ऑटोमेटिक ही क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। क्लियर है? ठीक, तो लागू कब तक रहेगा? छह महीने तक रहेगा, जब संसद का सत्र जब तक ना आता हो। और अगर मान लो संसद ने उसको पारित नहीं किया, lok sabha rajya sabha ने उसको पारित नहीं किया, तो वह छह सप्ताह के अंदर ऑटोमेटिक ही क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। ठीक है, इसी को बोला जाता है अध्यादेश या ऑर्डिनेंस। क्लियर है? उसके बाद आर्टिकल <clears throat> एक सौ चौबीस, तो आर्टिकल एक सौ चौबीस किसके बारे में बोलता है? supreme court लिखना था, हाई कोर्ट लिख रहा हूं। ठीक, किसके बारे में बोलता है? supreme court के बारे में बात करता है। ठीक है, क्लियर कि भारत का supreme court है, कहां पर है? नई दिल्ली में है। क्लियर। उसके बाद आर्टिकल एक सौ उनतीस, आर्टिकल एक सौ उनतीस बोलता है अभिलेख न्यायालय के बारे में। अभिलेख न्यायालय, ठीक। अरे supreme court के लिए एक तो बात current affairs वाला मैटर है। अभी हाल ही में, ठीक, किसको बनाया गया भारत का उनचास उनचासवां chief justice of India? U U Lalit. U U Lalit का पूरा नाम है उदय उमेश ललित। ठीक, क्लियर। ये मात्र चौहत्तर दिन, चौहत्तर डेज के लिए भारत के सी जे आई बने हैं। ठीक है, क्लियर, मात्र चौहत्तर डेज के लिए बने, नवंबर में रिटायर्ड हो जाएंगे ये। भारत में सबसे कम समय तक C J I, chief justice of India रहने का जो क्या बोलेंगे उसको कार्यकाल है, सबसे कम कार्यकाल है, वो कमल नारायण सिंह का है। वो मात्र सत्रह दिन भारत के मुख्य न्यायाधीश बने थे। इक्कीस नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से बारह दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक वो मात्र सत्रह दिन के लिए भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया बने थे। ठीक है ना, कमल नारायण सिंह।
याद रखना, ठीक है। और ये अभी जो बने हैं उदय उमेश ललित, ये चौहत्तर डेज के लिए भारत के सी जे आई बने हैं। नवंबर में ये क्या हो जाएंगे, रिटायर्ड हो जाएंगे। फिर पचासवें नंबर का भारत का कौन बनेगा, सी जे आई बनेगा। क्लियर है, ये उनचास नंबर के हैं। ओके, ठीक, ध्यान देना। सबसे कम समय तक कौन, कमल नारायण सिंह, सत्रह दिन तक के लिए, सत्रह दिन के लिए थे वो बस, ठीक। अब ये आर्टिकल एक सौ उनतीस अभिलेख न्यायालय। तो अभिलेख न्यायालय क्या होता है, अभिलेख न्यायालय क्या होता है कि कोर्ट जो होती है कोई भी अगर फैसला देती है, महत्वपूर्ण कोई फैसला देती है तो उसको एक रिकॉर्ड के रूप में रख लेती है, ठीक, ताकि भविष्य में अगर ऐसी कोई घटना हो तो उस रिकॉर्ड को देख करके क्या किया जा सके, फैसला किया जा सके। तो रिकॉर्ड को जो संभाल करके रखती है उसी को ही कहा जाता है अभिलेख न्यायालय, सरल शब्दों में, ठीक, क्लियर। मान लीजिए मैं पढ़ा रहा हूं तो मैं इसको रिकॉर्ड करके रख लिया कि भविष्य में फिर कहीं पढ़ाना पड़े तो इसी को ही पढ़ा दूंगा, तो एक रिकॉर्ड के रूप में मैं इसको रख लिया तो ये मेरे लिए क्या हो जाएगा, अभिलेख हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है। तो आर्टिकल एक सौ उनतीस। उसके बाद आर्टिकल एक सौ सैंतीस। तो आर्टिकल एक सौ सैंतीस बोलता है न्यायिक पुनरावलोकन, ठीक, किसके बारे में बात करता है, न्यायिक पुनरावलोकन के बारे में बात करता है। न्यायिक पुनरावलोकन जो है ये कहाँ से लिया गया, अमेरिका से लिया गया है। हमने अपनी स्वतंत्र न्यायपालिका कहाँ से ली है, अमेरिका से ली है। न्यायिक पुनरावलोकन भी कहाँ से, अमेरिका से है, ठीक। क्या होता है ये सरल शब्दों में समझा रहा हूँ। देखो जैसे अभी हाल ही में सब जानते ही हैं <clears throat> किसान लोग सड़क अड़क पर बैठ गए थे कृषि कानून को लेकर के, ठीक है, क्लियर। अगर सरकार कोई कानून बनाती है, ठीक है, तो किसके लिए बनाती है, जनता के हित के लिए बनाती है। मोदी जी कोई योजनाएं लाएंगे तो किसके लिए लाएंगे, जनता के हित के लिए। कोई सरकार अगर कार्यपालिका कोई कानून वानून बनाएगी, विधायिका कोई कानून वानून बनाएगी तो किसके लिए बनाती है, जनता के हित के लिए बनाती है। मान लो सरकार को एजुकेशन को लेकर के कोई कानून बनाना है, जैसे अभी नई शिक्षा नीति बनाई है, ठीक है, तो मान लीजिए, मान लो कि इस शिक्षा नीति में एक पॉइंट है, पॉइंट क्या है, मान लो ना, है नहीं है वो, मगर मान लो, ठीक, मनवाता बहुत हूं मैं, ठीक है, मानना पड़ता है, ठीक है। तो मान लो नई शिक्षा नीति सरकार अगर ला रही है तो उसमें एक तो पॉइंट लिखा हुआ है कि अब भारत में अंग्रेजी माध्यम में ही पढ़ाई होगी, मान लीजिए ऐसा लिखा है, ठीक। अब भारत की पचहत्तर परसेंट जनसंख्या तो गांव में निवास करती है, क्लियर। अब ग्रामीण क्षेत्रों में शिक्षा तो ऐसा है कि वहाँ हिंदी मीडियम में ही ठीक से मान लो पढ़ाई नहीं हो रही है, ओके, बहुत कम है साक्षर वहाँ के लोग। तो अब यहाँ पर सरकार एक नया कानून बनाई शिक्षा को लेकर के कि अंग्रेजी माध्यम में ही पढ़ाई होगी, हिंदी माध्यम में नहीं होगी, मान लो बोल दी, ठीक है। तो ग्रामीण क्षेत्रों में तो बहुत बवाल मच जाएगा। तो ये कानून किसके लिए है, जनता के लिए, मगर जनता का इससे हित हो रहा है क्या, नहीं हो रहा है। तो यहाँ पर जब जनता का हित नहीं होगा तो जो राज्य सरकारें हैं, ठीक है ना, वो क्या करेगी, वो इस कानून के खिलाफ करेगी। मान लो भाजपा शासित राज्य है तो ना करेगी, मगर मान लीजिए छत्तीसगढ़ में कांग्रेस है और केंद्र में भाजपा है, तो छत्तीसगढ़ सरकार बोलेगी कानून गलत है, कानून जनता के हिसाब से नहीं है, ऐसा वैसा दस तो बात बोलेगी। अब ये केस कहाँ जाएगा, supreme court जाएगा।
कि सरकार के द्वारा जो कानून बनाया जा रहा है, बनाया गया है, वो जनता के हित में नहीं है, तो देश भर में आंदोलन हो रहा है कि अंग्रेजी शिक्षा को कंपलसरी मत करो मत करो करके देश भर में आंदोलन हो रहा है। supreme court देख रही है कि जगह जगह पर लोग धरने पे बैठ रहे हैं, रैली निकाल रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं सरकार के खिलाफ। तो supreme court देखेगी कि क्यों हो रहा है ऐसा। तो पता चला कि सरकार ने एक कानून बनाया है जो शिक्षा से संबंधित है और उसमें ये लिखा गया है कि क्या है कि कंपलसरी है अंग्रेजी में पढ़ाई करना, जो कि जनता के हित में नहीं है। सारे चीजों की जांच परख करने के पश्चात supreme court एक डिसीजन देगी। supreme court ये कहेगी कि जो कानून सरकार के द्वारा बनाया गया है वो जनता के हित में नहीं है, तो सरकार इस कानून को या तो रद्द करे पूरा का पूरा, और या तो उस कानून में जो पॉइंट है जिसके कारण, मतलब जो जनता के हित में नहीं है, उस पॉइंट को या उस भाग को उस कानून से हटा दे। तो न्यायालय या तो पूरा का पूरा कानून रद्द करवा देगी या तो उस कानून में से किसी एक पॉइंट को जो प्रॉफिटेबल नहीं है उसको हटाने के लिए कहेगी। तो जब न्यायालय इस प्रकार का सरकार को आदेश देती है, विधायिका को, कार्यपालिका को जब आदेश देती है कोई कानून रद्द या शून्य घोषित करने का, तो उसी को ही कहा जाता है न्यायिक पुनर्विलोकन। मतलब न्यायालय का सरकार पर, विधायिका पर, कार्यपालिका पर हस्तक्षेप, उसके कार्यों में हस्तक्षेप होना। ठीक, जैसे अभी कृषि के लिए हो रहा था, supreme court की कमेटी बैठाई, फिर उसके बाद धीरे धीरे क्या हुआ कि मोदी जी को क्या करना पड़ा, उसको वापस लेना पड़ा। तो न्यायपालिका जब किसी कानून को या तो पूरा का पूरा शून्य घोषित कर दे या उस कानून के किसी एक भाग को शून्य घोषित कर दे, तो उसी को ही कहा जाता है न्यायिक पुनर्विलोकन। ठीक है, और ये लिया गया कहां से? अमेरिका से। इसके बाद <clears throat> article एक सौ अड़तालीस, तो आर्टिकल एक सौ अड़तालीस बोलता है C A G, controller auditor general of India की नियुक्ति। इसकी नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। ठीक, क्लियर। और इसका कार्यकाल छह साल या पैंसठ वर्ष, जो भी पहले हो। क्लियर है। उसके बाद आर्टिकल एक सौ उनचास, तो CAG की कर्तव्य और शक्तियां। ठीक, उसके बाद आर्टिकल एक सौ पचास CAG के कार्य, तो ये क्या कार्य करेगा? केंद्र सरकार, राज्य सरकार के खातों की जांच करता है, राष्ट्रपति द्वारा दिया गया अन्य कोई कार्य जो खाते से संबंधित है, क्योंकि ये भारत सरकार का सबसे बड़ा अकाउंट ऑफिसर होता है। ठीक, खातों की जांच करता है। इसी के बाद फिर पता चलता है कि कितना घपला हुआ, कितना घोटाला हुआ। क्लियर है, ओके। तो इसके बाद आर्टिकल एक सौ इक्यावन CAG की रिपोर्ट, तो CAG अपनी रिपोर्ट किसको देता है? राष्ट्रपति को देता है। ठीक, क्लियर। यहां पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक, CAG की रिपोर्ट की जांच CAG की रिपोर्ट की जांच कौन करती है? P P A C, public account committee, जिसको लोक लेखा समिति बोलते हैं। ठीक, ये समिति CAG की रिपोर्ट की जांच करती है। इस समिति में बाईस सदस्य होते हैं, ठीक, पंद्रह lok sabha से, ठीक, और सात rajya sabha से होते हैं। क्लियर? ठीक, इस समिति को प्राकलन समिति की जुड़वा बहन भी कहते हैं। किसका? प्राकलन समिति का। और इसका काम है कि CAG की रिपोर्ट की जांच करना। तो CAG की रिपोर्ट की जांच कौन करती है? पब्लिक अकाउंट कमेटी करती है। ठीक है, ओके। इसका कार्यकाल एक साल का होता है, मतलब इसके अध्यक्ष का हर साल चेंज होते रहते हैं। क्लियर है? ठीक, इतना याद रखना है आपको। आर्टिकल समझ में आया? यहां पर ये पूरा पोर्शन कंप्लीट। अब अपन करते हैं इसका एम सी क्यू, चलो देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन, भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित है? तो ऑप्शन देख लेते हैं। तो भारतीय संघ की शक्ति किसमें निहित है? संसद, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मंत्रिमंडल। कॉमन सेंस है, आंसर is सी, राष्ट्रपति में। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल हैं कौन कौन है? ऑप्शन देखते हैं। तो राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के लिए ऑप्शन है आपका संसद के दोनों सदनों के सदस्य तथा राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य एवं राज्य की विधानसभा विधान परिषदों को परिषदों के निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य एवं राज्य की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, और चौथा ऑप्शन है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य। तो मैंने अभी आपको बताया, ठीक, कि राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन कौन पार्टिसिपेट करता है। यहां पर ऑप्शन ए और सी को देखो। ऑप्शन ए बोल रहा है संसद के दोनों सदनों के सदस्य, ठीक, और यहां पर बोल रहा है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, ठीक। तो ये तो वैसे ही कट गया, ये भी कट गया और ये तो कट ही गया। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी, क्योंकि संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली पौंडीचेरी के निर्वाचित सदस्य, इतने लोग पार्टिसिपेट करते हैं राष्ट्रपति के निर्वाचन में। ठीक है, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अपन। राष्ट्रपति पद के चुनाव के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? हाँ, ये क्वेश्चन बोल रहा था मैं। तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमणी, अप्रत्यक्ष मतदान, तीनों के तीनों अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर होता है, एकल संक्रमणी, अप्रत्यक्ष, और यहां पर एक वर्ड और है, गुप्त मतदान के द्वारा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? डी, सभी के द्वारा होता है राष्ट्रपति का निर्वाचन। ये पूरा उसका एक प्रक्रिया है, किसके? राष्ट्रपति के निर्वाचन की। ठीक है, उसके बाद निर्विरोध चुने जाने वाले राष्ट्रपति हैं।
बीबी गिरी, नीलम संजीव रेड्डी, राजेंद्र प्रसाद, A P J Abdul Kalam. तो बिना विरोध के राष्ट्रपति कौन चुना गया? नीलम संजीव रेड्डी। उन्नीस सौ सतहत्तर से उन्नीस सौ बयासी तक ये क्या रहे? भारत के राष्ट्रपति रहे, निर्विरोध चुने गए थे ये नीलम संजीव रेड्डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, उपराष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल में शामिल हैं सिर्फ rajya sabha के सदस्य, सिर्फ lok sabha के सदस्य, rajya sabha एवं lok sabha के सदस्य, rajya sabha एवं lok sabha के निर्वाचित सदस्य। ध्यान दो, यहां पर क्या आंसर लोगे? rajya sabha lok sabha के सदस्य। क्यों लोगे? क्योंकि यहां पर निर्वाचित व मनोनीत दोनों आ जाएगा, ठीक। मगर ये चौथा वाला ऑप्शन में सिर्फ निर्वाचित सदस्य लिखा है, तो ये आंसर नहीं होगा। आंसर क्या हो जाएगा? सी, क्योंकि उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मनोनीत और निर्वाचित दोनों सदस्य क्या होते हैं? शामिल होते हैं। ठीक है, क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति rajya sabha में कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? बारह, पंद्रह, चौदह, दो। तो राष्ट्रपति rajya sabha में rajya sabha में बारह लोगों को मनोनीत करता है, दो सदस्य जो होते हैं वो lok sabha में क्या करता है? मनोनीत करता है। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका? बारह। आंसर is a, कि कितने सदस्यों को? बारह सदस्यों को। ठीक है, क्लियर। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, lok sabha अध्यक्ष, भारत का मुख्य न्यायाधीश। तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है कौन? राष्ट्रपति करता है। Answer is A. Simple question. Bore तो नहीं हो रहे हो? यदि प्रधानमंत्री या कोई अन्य मंत्री सदन का सदस्य नहीं है तो उसे पद पर बने रहने के लिए कितने दिनों के अंदर संसद का सदस्य बनना आवश्यक है? देखो, भारत के प्रधानमंत्री के लिए ना पहली बात तो ये कि कोई इसके लिए योग्यता नहीं रखी गई है, ठीक, संविधान में इसका कोई योग्यता नहीं है। जैसे राष्ट्रपति के लिए ना पैंतीस वर्ष या उससे अधिक, उपराष्ट्रपति के लिए पैंतीस वर्ष या उससे अधिक, ठीक, क्लियर। मगर प्रधानमंत्री के लिए कोई योग्यता नहीं है। ये जो संसद है उसके दोनों सदनों का भी सदस्य हो सकता है, दोनों में से किसी एक सॉरी दोनों में से किसी एक सदन का भी सदस्य हो सकता है। lok sabha का भी सदस्य प्रधानमंत्री बन सकता है, rajya sabha का सदस्य भी प्रधानमंत्री बन सकता है। कोई कंपलसरी नहीं है कि lok sabha का सदस्य ही प्रधानमंत्री बनेगा। दूसरी बात, इसकी उम्र कोई डिसाइड नहीं है, ठीक। तो सामान्यतः भारत में चुनाव लड़ने की उम्र ही पच्चीस साल है, तो पच्चीस वर्ष या उससे अधिक। क्लियर, ओके, ध्यान देना। अब प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाता है। तो यहाँ पर पूछा है कि अगर प्रधानमंत्री किसी सदन का सदस्य नहीं है तो कितने महीने के अंदर उसको सदस्य बनना जरूरी है? तो उसको छह माह के अंदर, ठीक, कितने माह के अंदर? छह माह के अंदर उसको किसी भी एक सदन, lok sabha का या तो rajya sabha का, क्या बनना पड़ेगा? सदस्य बनना पड़ेगा। ठीक है, क्लियर है।
मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होते हैं? तो मंत्री परिषद सामूहिक रूप से lok sabha के प्रति उत्तरदायी होते हैं, सामूहिक रूप से, और व्यक्तिगत रूप से किसके प्रति? राष्ट्रपति के प्रति। सामूहिक रूप से lok sabha के प्रति और व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति क्या होते हैं? ये उत्तरदायी होते हैं। ठीक। किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करेगा? lok sabha अध्यक्ष। Answer is B. लोक धन विधेयक क्या होता है मैं आपको बता चुका हूं इससे पहले, ठीक है। तो कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, ये कौन डिसाइड करता है? lok sabha अध्यक्ष करता है, ठीक है। <clears throat> केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश, केंद्रीय विधि मंत्री, महान्यायवादी, महाधिवक्ता। तो केंद्र सरकार का प्रथम विधि अधिकारी मतलब वही केंद्र सरकार का वकील कौन होगा? महान्यायवादी, अटॉर्नी जनरल होता है, ठीक है, क्लियर। lok sabha एवं rajya sabha के दो अधिवेशनों के बीच कितने समय का अंतर होना चाहिए? सामान्य सी बात है, अभी बताया था मैं, कितने समय का? छह माह का अंतर होना चाहिए। lok sabha rajya sabha के बीच मैक्सिमम कितने दिन का अंतर होना चाहिए? छह माह का अंतर होना चाहिए बस, ठीक है। भारत का नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? सिंपल है, बताया था मैंने, राष्ट्रपति के द्वारा। किसके द्वारा? राष्ट्रपति के द्वारा, ठीक। भारत के सर्वोच्च न्यायालय में न्यायाधीशों की कुल संख्या कितनी है? पच्चीस, चौबीस, पच्चीस, चौंतीस, सत्ताईस। तो अभी वर्तमान में चौंतीस है, जिसमें एक मुख्य है, सी जे आई है, ठीक, और बाकी तैंतीस क्या है? केवल जस्टिस है, न्यायाधीश है। एक मुख्य न्यायाधीश है और तैंतीस न्यायाधीश है, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श मांगने का अधिकार प्राप्त है? आर्टिकल एक सौ तैंतालीस। ध्यान दो, ये तो बता चुका हूं, अभिलेख न्यायालय, ठीक है। आर्टिकल एक सौ तैंतालीस के तहत क्या होता है? supreme court से, मतलब राष्ट्रपति supreme court से परामर्श या सलाह मांगता है। यहां पर दो बातें ध्यान देनी आती है। पहली बात कि अगर मान लीजिए राष्ट्रपति supreme court से कोई सलाह मांग रहा है, ठीक, तो ये कोई जरूरी नहीं है कि supreme court जो सलाह दिया है राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति उसको माने, पहली बात, ठीक, कोई जरूरी नहीं है ये। दूसरी बात, और ये भी कोई कंपलसरी नहीं है कि अगर राष्ट्रपति ने कोई सलाह मांगी है तो supreme court को सलाह देना अनिवार्य है, ये भी कोई कंपलसरी नहीं है। राष्ट्रपति मांगा, अगर उसने दिया है सलाह तो जरूरी नहीं कि राष्ट्रपति उसको मान ले, हाँ ठीक है मैं मान रहा हूं, या राष्ट्रपति ने बोला है तो कोई जरूरी नहीं कि supreme court उसको सलाह दे, क्योंकि सामान्यतः ऐसा होता है कि अगर supreme court कोई सलाह देता है तो ये कोई जरूरी नहीं है कि राष्ट्रपति उसको माने, मना भी कर सकता है, ठीक है देखता हूं करके, ठीक, ये ऐसा कर सकता है। तो कोई कंपलसरी नहीं है कि वो सलाह दिया है तो वो सलाह ले, और ये कोई कंपलसरी है कि ये मांगा है तो वो सलाह दे। समझ में आया? गुलमुल तो नहीं हुआ? ठीक, आर्टिकल एक सौ तैंतालीस के तहत।
उसके बाद भारत के प्रधानमंत्री का पद संविधान द्वारा गठित है, परंपराओं पर आधारित है, संसद द्वारा पारित साधारण विधेयक द्वारा गठित है, उपयुक्त सभी असत्य है। संविधान द्वारा गठित है आर्टिकल पचहत्तर थ्री, ठीक, क्लियर। और अगर मान लो यहां पर एक चीज और ध्यान रखो, क्योंकि ऑप्शन है ना यार, कोई कंफर्म नहीं कि किस प्रकार का होगा, मगर फिर भी ध्यान दो। अगर मान लीजिए ऑप्शन में पचहत्तर थ्री नहीं लिखा है, केवल लिख दिया है पचहत्तर, ठीक, पचहत्तर लिखा, चौहत्तर लिखा, बहत्तर लिखा, इकहत्तर लिखा, ठीक, तो भी आप मार दोगे कौन से आर्टिकल में, पचहत्तर में, दोनों चलेगा, ठीक है, क्लियर। भारत में एक व्यक्ति अधिक से अधिक कितनी बार प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त हो सकता है? तो कोई लिमिट नहीं है उसकी, जब चाहे तब तक, जब तक है जान, जब तक है जान तब तक वो बन सकता है भारत का प्रधानमंत्री, ठीक। संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होता है? तो संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। प्रधानमंत्री क्या करता है? बैठक की अध्यक्षता करता है, बैठक बुलाता है, सब करता है। तो संघीय मंत्री परिषद का अध्यक्ष कौन होगा? प्रधानमंत्री होता है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, किस अनुच्छेद के तहत? तो मैंने अभी बोला ना, अगर मान लो ऑप्शन में रहा तो आप क्या लगा सकते हो, पचहत्तर आंसर लगा सकते हो, ये भी राइट ही है, क्लियर, ठीक। भारत के प्रधानमंत्री पद के लिए उम्मीदवार की कम से कम कितनी उम्र होनी चाहिए? तो मैंने बताया था, एक तो वैसे ही इसके कोई योग्यता नहीं रखी गई है, मगर फिर भी भारत में चुनाव लड़ने की उम्र पच्चीस साल है, तो पच्चीस वर्ष या उससे अधिक क्या हो सकता है वो, मतलब उसकी उम्र होनी चाहिए, ठीक है। सरल सरल क्वेश्चन है थोड़ा। यदि भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदन सदस्य हैं, ध्यान देना, अगर भारत के प्रधानमंत्री संसद के उच्च सदन के सदस्य हैं तो वे अविश्वास प्रस्ताव की स्थिति में अपने पक्ष में वोट नहीं दे सकेंगे, वे निम्न सदन में बजट पर नहीं बोल सकेंगे, वे उच्च सदन में ही वक्तव्य दे सकते हैं। उन्हें प्रधानमंत्री पद की शपथ ग्रहण करने के बाद छह माह के अंदर निम्न सदन का सदस्य बनना पड़ेगा। अच्छा क्वेश्चन है ये, ध्यान दो। पहली बात तो ये है कि मैंने इससे पहले भी बताया कि मंत्री परिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी है? lok sabha के प्रति, ठीक है। तो अगर मान लीजिए प्रधानमंत्री या उसके मंत्रियों के खिलाफ या सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है, तो वो सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले कहाँ लाया जाएगा या सिर्फ कहाँ लाया जाएगा? lok sabha में लाया जाएगा, क्योंकि वहीं पर मंत्री परिषद बैठे हैं, वहीं पर कार्यपालिका बैठी है, क्योंकि वो जनता की सभा है, जनता के चुने हुए प्रतिनिधि हैं, वही सरकार का नेतृत्व करते हैं। तो अविश्वास प्रस्ताव लाया जाएगा lok sabha में ही और lok sabha से ही पास होना पड़ेगा, क्योंकि बहुमत वही साबित करना है उसको। क्लियर है। अब अगर प्रधानमंत्री rajya sabha का सदस्य है तो वो इस कंडीशन में क्या नहीं कर सकता, इस कंडीशन पे वे अपने पक्ष पर वोट नहीं दे सकता, क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव उच्च सदन में पेश नहीं होता।
ठीक है, चूंकि वो सदस्य कहाँ का है? rajya sabha का है। ठीक है, lok sabha के सदस्य ही केवल अविश्वास प्रस्ताव में वोटिंग करते हैं, rajya sabha का इसमें कोई लेना देना नहीं होता। ठीक है, क्लियर है? तो वो वोट ही नहीं कर पाएगा अपने पक्ष में। ठीक, ध्यान देना इस बात को। धन विधेयक से संबंधित निम्नलिखित कथनों में से कौन सा एक सही नहीं है? इसे rajya sabha में पुनर्स्थापित नहीं किया जा सकता। यदि कोई प्रश्न उपगत है होता है कि विधेयक धन विधेयक है या नहीं, तब अध्यक्ष निर्णय करता है। धन विधेयक पर गतिरोध की स्थिति में राष्ट्रपति संसद की संयुक्त बैठक बुला सकता है। कोई धन विधेयक राष्ट्रपति की सिफारिश पर ही पुनर्स्थापित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। सिंपल सा है, आंख बंद करके आंसर लग जाएगा कि संयुक्त बैठक बुला सकता है, नहीं बुला सकता। मैंने कहा है दो विषयों पर संयुक्त बैठक नहीं बुलाते, एक संविधान संशोधन पर और एक धन विधेयक पर। ठीक, क्लियर? तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। निम्नलिखित में से किसे लोक लेखा समिति के मित्र दार्शनिक मार्गदर्शन के रूप में जाना जाता है? एक ही व्यक्ति है वो, और वो कौन है? CAG. ठीक, क्योंकि इसकी रिपोर्ट की जांच ही करती है कौन? लोक लेखा समिति करती है। तो यही मार्गदर्शक दार्शनिक के रूप में साथ निभाता है किसका? पीएसी का। भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक को अपने कार्यालय से किस किसकी तरह हटाया जा सकता है? मतलब उसको उसके कार्यकाल के दौरान अगर उसको पद से हटाना है तो किस लेवल पर या किस तरीके से उसको हटाएंगे? तो उसको कैसे हटा सकते हैं? lok sabha अध्यक्ष की तरह, भारत के महान्यायवादी की तरह, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की तरह, संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष की तरह। यहाँ तरह तरह लिखना था मेरे को, कोई बात नहीं। तो lok sabha मतलब भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक को अपने कार्यालय से किसकी तरह हटाया जा सकता है? उसको हटाया जा सकता है सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने की जो प्रक्रिया है सेम वैसी ही इसको भी क्या कर सकते हैं, हटाते हैं। ठीक है ना, सामान्य महाभियोग द्वारा। सामान्य वर्ड यूज कर रहा हूं क्योंकि महाभियोग की प्रक्रिया केवल राष्ट्रपति पे लागू होती है, एक सामान्य बहुमत के माध्यम से, सामान्य महाभियोग के माध्यम से ये बोल सकते हैं। कोई गलत बात नहीं होगी कि मैं ये बोल सकता हूं कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को सामान्य महाभियोग या सामान्य बहुमत के आधार पर हटाया जा सकता है, तो वैसे ही हटा सकते हैं। ठीक है, क्लियर। तो किसके बराबर? सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश के बराबर। एंड लास्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक का पद किस देश से लिया गया है? तो भारतीय संविधान में CAG का पद लिया गया है, कहां से? ब्रिटेन से लिया गया है। ठीक है, कहां से लिया गया है? ब्रिटेन से लिया गया है। तो क्वेश्चन ज्यादा हार्ड नहीं थे, ठीक, बट फिर भी इसके पहले के जो कंटेंट थे वो बहुत बेहतरीन थे, क्वेश्चन भी अच्छा था, ताकि आपको यहाँ से किसी प्रकार का कोई भी डाउट ना हो। फिर भी इतना पढ़ने के बावजूद भी अगर आपको फिर भी कोई डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स पर ज़रूर बताएं। क्लियर? जो पढ़ाया हूँ इस टॉपिक से संबंधित कोई प्रॉब्लम हो या जो आर्टिकल्स बताया हूँ उससे संबंधित अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट्स बॉक्स पर ज़रूर बताएं। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में बहुत अच्छे से आया होगा। ठीक है, क्लियर। तो जाते जाते धन्यवाद तो बनता है, ठीक। तो thank you so much, फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपना ख्याल रखिए और अच्छे से पढ़िए, क्योंकि हमें क्या करना है, आर या पार, पैदल या कार करना है। चलिए, thank you.